नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल B.Ed Exam पे। और दोस्तों, हर बार की तरह ही आज भी मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, जो कि आपके आने वाले जो आगामी मार्च में जो B.Ed 3rd Semester की परीक्षाएँ होने वाले हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलिए आ, समय बर्बाद ना करते हुए आपके पहले जो टॉपिक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको ले लेते हैं। दोस्तों एक चीज़ बिल्कुल ध्यान रखें, आ, मैंने प्रयास किया है कि क्वेश्चन तो ये आपके अति लघुत्तरीय सेक्शन थे, परंतु जो पॉइंट्स मैंने यहाँ बताने का प्रयास किया इससे आपके सारे तरह के प्रश्न जो है कवर हो जाएंगे। तो इनको ये ना सोचें कि सिर्फ ये अति लघुत्तरीय के प्रश्नों के दृष्टि से यहाँ पे प्रश्न दिए गए हैं। आप इन प्रश्नों को अच्छे तरह से पढ़ लें, भली भांति तैयार कर लें अगर, तो आप किसी भी प्रश्न को इस जो टॉपिक्स मैं यहाँ पे अभी कवर कर रहा हूँ उससे संबंधित अगर आपकी परीक्षा में आएंगी तो वो आप बड़ी आराम से भली भांति इसको कर सकते हैं। तो चलिए पहला टॉपिक ले लेते हैं। दोस्तों पहला टॉपिक है विशिष्ट शिक्षा के ऊपर। तो what is the meaning of special education, विशिष्ट शिक्षा का क्या अर्थ है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग कुछ मेन पॉइंट बात कर लेते हैं। देखिए जैसे कि मनुष्य के सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षा आवश्यक है, अतः प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा पाने का मूल अधिकार है और ये अधिकार जो है हमारे संविधान में ही हमको दिया गया है। जब हम किसी भी कक्षा के कक्ष की स्थिति का अवलोकन करते हैं तो यह पाते हैं कि शिक्षा पाने के लिए जब बच्चा कक्ष में आता है या बच्चे आते हैं तो उनमें से कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जो सामान्य बच्चों से विशेष होते हैं और वे स्कूल द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रमों, शैक्षणिक जो उनकी विधियां हैं, प्राविधियां हैं या सह सह जो हम लोग बोलते हैं सहगामी कार्यक्रम जो होते हैं, उनसे वो पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हो पाते। यानी कि उनकी जो आवश्यकताएं हैं, जो उनकी शैक्षणिक आवश्यकताएं हैं, उनकी जो शारीरिक और संवेगात्मक विकास के लिए जो जो अवसर उनको चाहिए वो शायद उनको पर्याप्त रूप से नहीं मिल पाते या वो उस तरह से नहीं मिल पाते जिस तरह से उनकी आवश्यकताएं हैं। ऐसे बच्चों अथवा छात्रों के लिए विशेष रूप से शिक्षा की आवश्यकता पड़ती है क्योंकि ऐसे छात्रों की आवश्यकताएं भी विशेष होती हैं। अर्थात ये कि अगर मान के चले एक बच्चा दृष्टि दोष से ग्रसित है या फिर एक बच्चा जो कि स्लो लर्नर की कैटेगरी में है, अर्थात कि मंद बुद्धि है, अगर उसको सामान्य बालकों की तुलना में ही अगर हम लोग शिक्षा प्रदान करेंगे या सामान्य बालकों से ही उसकी तुलना करके या सामान्य बालकों के भांति ही अगर उसको हम लोग शिक्षा प्रदान करने का प्रयास करेंगे तो बच्चे के अंदर जो है शिक्षा के प्रति जो एक रुचि होती है वो उत्पन्न नहीं हो पाएगी। तो इसलिए हम लोग पहले ऐसे बच्चों की पहचान करनी चाहिए। इस श्रेणी में शारीरिक रूप से विशिष्ट बालक जैसे कि दृष्टिबाधित बालक, श्रवणबाधित बालक, चलने फिरने से संबंधित अगर कोई परेशानी है ऐसे बालक, मंद बुद्धि बालक, शारीरिक रूप से अक्षम बालक, मनोवैज्ञानिक रूप से आप कहें डिस्टर्ब्ड जो बालक होते हैं, इस तरह के जो बच्चे होते हैं वो आते हैं। साथ ही साथ मानसिक रूप से विशिष्ट, अब इसमें दो कैटेगरी होती है दोस्तों। मानसिक रूप से विशिष्ट का मतलब यानी कि एक बच्चा वो भी विशिष्ट है जो कि आपका अति प्रतिभावान है, और एक बच्चा वो भी है जो कि मानसिक रूप से थोड़ा मंद है, यानी कि सामान्य बच्चा जो बच्चे होते हैं उनकी तुलना में उसका जो संवेगात्मक और बौद्धिक विकास होता है वो थोड़ा धीमा होता है। तो संवेगात्मक क्षेत्र में कुसमायोजित तथा कुछ का सामाजिक गुणों में इस सीमा तक विशिष्टता होती है। तो हम ऐसे बच्चों के बारे में बात करें कि जिनके संवेगात्मक क्षेत्र में कुसमायोजन, मतलब कि संवेगात्मक यानी क्या इमोशनली वो डिस्टर्ब होते हैं, उनके अपने संवेगों अपनी भावनाओं के ऊपर नियंत्रण पूरी तरह से नहीं होता है, ऐसे बच्चे। साथ ही साथ सामाजिक परिस्थितियों की वजह से जो बच्चे जिनका कि विकास पूरी तरह से सही दिशा में नहीं हो पाया है, ऐसे बच्चों इस सीमा तक विशिष्ट हो जाते हैं। विशिष्ट का मतलब उनकी आवश्यकताएं इस तरह से बढ़ जाती हैं कि उन्हें अपनी क्षमताओं के विकास के लिए विशेष शिक्षा की आवश्यकता होती है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये कुछ मुख्य पॉइंट हैं जो आपको आगे लिखने में और आपके एग्जाम में लिखने में बहुत ही मदद करेंगे। आप इन पॉइंट्स को समझ लें, इससे संबंधित और भी पॉइंट्स आप डेवलप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अगले पॉइंट को ले लेते हैं हम लोग। हमारा अगला पॉइंट है दोस्तों मीनिंग ऑफ डाइवर्सिटी, यानी कि विविधता का अर्थ। और जैसा कि आप लोग दोस्तों जानते भी हैं, भारत को एक विविधताओं वाला देश भी कहा जाता है। तो विविधता का अर्थ तो आप भली भांति परिचित ही हैं। एक परिभाषा के रूप में एक कुछ शब्दों में हम लोग अगर परिभाषित करना चाहें तो हम लोग कह सकते हैं कि लोगों या किसी अन्य वस्तु के समूह में विभिन्न विशेषताओं के रूपों के अस्तित्व को संदर्भित करना ही, यानी कि संदर्भित, संदर्भित करती है। यानी विविधता क्या है कि एक ग्रुप के बारे में बात कर रहे हैं, एक समूह, एक समुदाय में, चाहे वो पशुओं का हो, जीव जंतुओं का, मनुष्यों का हो या फूल पत्तियों का हो, उसमें अगर एक ही समूह के लोगों के अंदर भी विभिन्नताएं पाई जाए तो ये क्या दर्शाती है, यही एक सूचक होता है आपका एक विविधता का। ये कुछ विशेषताएं हो सकती हैं जैसे जो हमें और दूसरे लोगों से अलग करती हैं, यानी कि विविधता के कारण ही हम दूसरे लोगों से भिन्न होते हैं, अलग होते हैं, विशिष्ट बनते हैं। जैसे कि आप किसी भी ले लें, आप अगर एक ऑस्ट्रेलियन आदमी को देख लें या अमेरिकन आदमी को देख लें और भारतवर्ष के मूल निवासियों को देख लें, तो सभी लोग मनुष्य ही होंगे, अगर आप पुरुषों की बात करें या महिलाओं की बात कर लें, परंतु उसमें शारीरिक बनावट, रूप रंग, बोलचाल का तरीका, खान पान के तरीके, ये सारी चीज़ें जो है जो है विविधता लाती हैं। तो ये क्या दर्शाता है कि मनुष्यों के बीच में कितनी विविधता है। चलिए जैसे देख लेते हैं। अब विविधता के कई सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि हमारे संज्ञानात्मक कौशल और व्यक्तित्व लक्षण, साथ ही हमारी पहचान को आकार देने वाली चीज़ें जैसे कि हमारा समुदाय, हमारा उम्र, लिंग यानी कि पुरुष या महिला, धर्म, हम किस धर्म को मानते हैं, हम हिंदू धर्म के हैं, हम मुस्लिम धर्म के हैं, सिख, ईसाई या किसी और धर्म समुदाय को मानते हैं, या फिर यौन अभिन्यास, अर्थात कि अभी आपको पता है कि समाज में कई तरह से लोगों का वर्गीकरण किया जा सकता है, तो वो आधार भी हो सकता है। कई बार सांस्कृतिक और पृष्ठभूमि भी आपकी बड़ी आ, मतलब अहम भूमिका निभाती है विविधता को प्रदर्शित करने में, दर्शाने में। विविधता का अर्थ जब हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि विविधता का अर्थ विभिन्न नस्लीय, जातीय, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि और विभिन्न जीवन शैली, अनुभव और रुचियों वाले लोग जब एक साथ समायोजन के साथ बिना किसी आ, नुकसान पहुंचाए, मतलब कि एक दूसरे को बिना कोई नुकसान पहुंचाए एक साथ रहते हैं, तो विविधता के अंदर मतलब ये विविधता को प्रदर्शित करता है। विविधता के अंतर्गत विभिन्न पृष्ठभूमि और दृष्टिकोण शामिल होता है। विविधता के कई कारण होते हैं, जैसे कि दोस्तों इसके लिए आपका जातीयता, अर्थात कि जैसे भारतवर्ष में है जाति प्रणाली है, यहाँ पे धर्म है, वर्गीकरण किया गया है लोगों का, तो उसके कारण भी लोगों में विविधता आती है। उनके खान पान में, रहन सहन में, उनके शैक्षणिक स्तर पे, उनके जीवन स्तर पे काफ़ी प्रभाव पड़ता है। नस्ल, नस्ल का मतलब हो सकता है कि आ, हम जैसे कि मान लीजिए अफ्रीकन नस्ल के हैं या हम लोग एशियाई मूल के हैं, तो इन सारी चीज़ों का भी विविधता में भरत बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। भूगोल यानी कि आप किस जगह पर रहते हैं, भौगोलिक संरचना, भौगोलिक जो भौगोलिक वातावरण होता है वो, साथ ही साथ राजनीतिक विश्वास, यौन अभिविन्यास इत्यादि। तो बहुत सारे कारक हैं जो विविधता के कारण बनते हैं और विविधता के कारण ही जो है मानव जाति जो है सुंदर होती है और इसके अंदर नित्य प्रतिदिन नए विकास होते हैं। तो विविधता कोई समस्या नहीं है, चाहे वो शैक्षणिक स्तर पे विद्यालय की बात करें या सामाजिक स्तर पे हम जहाँ रहते हैं वहाँ या कार्यस्थल पे। विविधता से सदा लोगों को एक दूसरे से सीखने का अवसर मिलता है। साथ ही साथ विविधता हमको अवसर देती है नए लोगों से परिचित होने का, नई अच्छी चीज़ें सीखने का और जो चीज़ें नई संस्कृति नए लोगों में हो उसको ग्रहण करके अपने अंदर की कुछ निम्नताएँ, कुछ गलत चीज़ें उनको कम करने का भी हमको एक मौका मिलता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा है जो भी अभी तक मैं बता रहा हूँ। आइए अगले पॉइंट को ले लेते हैं। अब हम लोग बात करेंगे जो प्रश्न आया है आपका ये अति लघुत्तरीय प्रश्नों में कि दृष्टिबाधित बच्चों की चार विशेषताएं लिखिए। तो पहले हम दोस्तों थोड़ा सा आपको परिभाषा रूप में बता दूं कि विजुअल इंपेयरमेंट या कि दृष्टि दोष होता क्या है। तो दृष्टि दोष शब्द का इस्तेमाल किसी भी तरह के विजन लॉस यानी कि न देख पाने की क्षमता का वर्णन करने के लिए किया जाता है। अर्थात दोस्तों कि अगर दृष्टिबाधित हम उन लोगों को कह सकते हैं या दृष्टि दोष हम उस स्थिति में कह सकते हैं जब कोई व्यक्ति या तो पूरी तरह से कोई चीज़ देखने में असक्षम हो या आंशिक रूप से उसको देखने की क्षमता में कोई दोष पाया जाता है।
जैसे कि जिनके पास बिल्कुल बिल्कुल भी दृष्टि नहीं होती या आंशिक दृष्टि हानि होती है। अब देखते हैं दोस्तों कुछ लक्षण भी हैं और उनके कुछ कारण और भी देख लेते हैं। जैसे कि जो बच्चे जन्म से ही दृष्टिहीन होते हैं उनमें जन्मजात अंधापन होता है, जिसके कई कारण हो सकते हैं। जैसे कि माता के गर्भ धारण के समय में कोई बीमारी या कोई दुर्घटना या किसी भी कारण से अगर बच्चे के जो शारीरिक विकास है, मानसिक और जो बौद्धिक विकास था, यानी कि जो आपकी इंद्रियों में विकास होना होता है, अगर वो सही प्रकार से नहीं हो पाता है तो अंधेपन का वो बहुत बड़ा कारण बनता है। साथ ही साथ अंधापन कई बार विरासत में भी मिलता है, यानी एक अपने माता-पिता से भी बच्चों में आ जाता है। अब कुछ लक्षण देख लेते हैं जो प्रश्न का असल में प्रश्न में पूछा भी गया है। तो देखिए पहला हम देख सकते हैं कि ऐसे बच्चे दूसरे बच्चों के साथ या दूसरे व्यक्तियों के साथ आंखों में आंख मिलाकर बात नहीं कर पाते। किसी वस्तु के या तो अधिक सामने जाकर या बहुत पास पहुंचकर उसको देखने का प्रयास करते हैं, या फिर वो वस्तु को बहुत करीब या बहुत दूर से देखने का प्रयास करते हैं, क्योंकि वैसी स्थिति में वो क्या होता है, जब वो साधारण रूप से देखने का प्रयास करते हैं तो चीज़ों को वो ठीक प्रकार से नहीं देख पाते। तो ऐसी स्थिति में उनको जो है चीज़ों के या तो अधिक निकट जाना पड़ता है या फिर उसको किसी अलग कोण से या दूर जाके देखने में आ, उसको सहूलियत होती है, वो देखने का प्रयास करते हैं ताकि वो चीज़ देख पाएँ। कई बार आप देखेंगे कि वह अपनी आंखों को टेढ़ा मेढ़ा करके या सिर मोड़ के झुका के देखने का प्रयास करते हैं। ये कुछ लक्षण हैं जो आप अपने क्लास में पढ़ाते वक्त भी बच्चों के अंदर ये चीज़ों को देखकर आप पहचान कर पाएंगे। और दोस्तों ये कार्य आपको बहुत जल्दी करना है क्योंकि आप बहुत ही जल्दी शिक्षक बनने वाले हैं। लगातार उसकी आंखों को रगड़ना या सहलाना, बच्चे कई बार अपनी आंखों को रगड़ते रहते हैं, सहलाते रहते हैं, या कुछ दर्द का एहसास होता है उनको, या फिर वो कई बार शिकायत करते हैं सिर में दर्द। ये कुछ लक्षण हैं जो कि आंखों में दृष्टि दोष के आ, या तो समस्याओं के बारे में आपको सूचित करते हैं या फिर ये प्रदर्शित करते हैं कि कुछ ना कुछ समस्या है बच्चे को जो कि उसके ध्यान केंद्रित करने में बाधित कर रही है, ध्यान केंद्रित करने में उसको समस्या पैदा कर रही है। खराब दृष्टि की वजह से वस्तुओं में अक्सर बच्चे टकरा जाते हैं, या ऐसे लोग जिनको दृष्टि दोष होता है कई बार चलते फिरते उनको कई बार चीज़ें ठीक से नहीं दिखती और वो चीज़ों से टकरा जाते हैं, उनको चोट लग जाती है या रास्ते में वो लड़खड़ा जाते हैं। खासतौर पे जब रात की बात होती है, कहीं यात्रा के दौरान, कहीं गाड़ी चलाते वक्त या आम तौर पे पैदल ही चलते वक्त में कई बार सही प्रकार से चीज़ें दिख नहीं पाती और ऐसे में दुर्घटना होती है और चलने फिरने में बड़ी ही परेशानी का सामना करना पड़ता है दोस्तों। तो दोस्तों ये पॉइंट दृष्टिबाधित बच्चों की विशेषताओं के बारे में थी। अगला प्रश्न ले लेते हैं और या अगला टॉपिक आप कहें, what do you mean by learning disabilities, अधिगम अक्षमता से आप क्या समझते हैं?
तो गणपति और कृष्ण कुमार के शब्दों में अगर हम लोग बात करें, जो कि उन्होंने a handbook of inclusive education ED 2004 में लिखा है, के अनुसार अगर हम बात करें तो अधिगम असमर्थता एलडी यानी कि लर्निंग डिसेबिलिटी का प्रत्यय तंत्र तंत्रिका बाधित रूप से समझा जाता है, जो व्यक्ति की सूचनाओं के ग्रहण, सूचनाओं के उपयोग करने, धारण करने तथा पुनः स्मरण करने की योग्यता को प्रतिबाधित करता है। तो यहाँ पे आपने समझा दोस्तों कि आ, किसी प्रकार से अगर आपकी जो तंत्रिका तंत्र है, यानी कि जो हम लोग न्यूरॉन सिस्टम बोलते हैं इंग्लिश में, न्यूरॉन सिस्टम जो कि हमारे मस्तिष्क को हमारे शरीर के अन्य अंगों से जोड़ती है, उसमें किसी प्रकार की अगर बाध्यता आ जाए या किसी प्रकार का दोष या त्रुटि आ जाती है, तो व्यक्ति जो चीज़ों को सुनता है, देखता है, समझता है, पढ़ता है, उनको वो सही तरीके से ग्रहण नहीं कर पाता है। और ग्रहण करने के पश्चात जो भी ग्रहण करता है उसको फिर सही प्रकार से वह याद नहीं रख पाता, उनका सही प्रकार से इस्तेमाल नहीं कर पाता। ज़रूरत पड़ने पर उनको पुनः स्मरण करके उसका इस्तेमाल करना उसके लिए थोड़ा कठिन होता है, कई बार तो असंभव सा ही हो जाता है। अधिगम असमर्थता के असमर्थता के कारण व्यक्ति की योग्यता तथा प्रदर्शन निष्पादन में अंतर पैदा होता है। अर्थात ये कि अगर आप अधिगम असमर्थ हैं, यानी कि आपको चीज़ों को समझने में, उनको पढ़ने में, लिखने में अगर कोई कठिनाई हो रही है, आप चीज़ों को ठीक से ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं, धारण नहीं कर पाते लंबे समय तक पढ़ी हुई चीज़ें, सीखी हुई चीज़ें, तो उससे क्या होगा कि आप जो चीज़ें सीख रहे हैं उसको जब उसका उसको आपको प्रदर्शित करना होगा तो आप ठीक से नहीं कर पाएंगे। तो इससे आपके प्रदर्शन और सिखाई गई चीज़ के बीच में अंतर आएगा। तो जब भी कभी परीक्षण होता है तो उसमें जो आपका प्रदर्शन होता है वैसा नहीं होता है जैसा कि आपसे आशा की जाती है या फिर आपसे उम्मीद की जाती है। बार बार समझाना, पुनरावृत्ति या अभ्यास द्वारा भी अधिगम असमर्थता को बदला नहीं जा सकता या बदलने में बड़ी कठिनाई होती है, क्योंकि अधिगम असमर्थता लेकिन सामग्री एवं बातों को अलग ढंग से प्रस्तुत करना सहायता। हाँ, यहाँ पे एक चीज़ देना कि लेकिन जो बच्चे चीज़ों को नहीं समझ पा रहे हैं उनके लिए विशिष्ट तरीके, विशिष्ट शिक्षा, जैसा कि हमने पहले भी चर्चा की थी, अधिगम असमर्थ बच्चे अगर उनको उनके तरीके से समझाया जाए जिस प्रकार से वो समझ सकते हैं, या आ, कुछ अलग साधनों का प्रयोग किया जो सामान्यतः हम लोग साधारण सी क्लास में करते हैं, अगर उससे भिन्न कुछ करते हैं तो ज़रूर इसमें कुछ अंतर लाया जा सकता है, बच्चों की समझने की क्षमता को थोड़ा बढ़ाया जा सकता है। अधिगम असमर्थता कई असमर्थताओं का एक समूह है। इसमें सम, सम्मिलित प्रत्येक असमर्थता के निर्धारक कारक तथा लक्षण किसी दूसरी असमर्थता से भिन्न होते हैं। उदाहरण के लिए, या यही बात कर रहा है कि हो सकता है कि आप एक चीज़ को नहीं सीख पा रहे हैं, तो अगर आप मान लीजिए पढ़ने में आपको असक्षम है या फिर कोई दिक्कत महसूस करते हैं, तो पढ़ने के बाद में आप लिखने में भी कठिनाई महसूस करेंगे। अब जब कठिनाई महसूस करेंगे लिखने में, तो फिर कोई विषय दूसरा जो उससे संबंधित है आप उसको भी ठीक से नहीं समझ, आपका गणित कमज़ोर हो जाएगा या विज्ञान के कुछ पाठ आपको समझ नहीं आएंगे। इस तरह से एक असमर्थता दूसरी असमर्थता को जन्म देती है, उस पर प्रभाव डालती है।
अगर हम उनकी कुछ विशेषताएं बात करें या उनको पहचानने की बात करें तो देखें इनमें क्या होता है कि जो अधिगम असमर्थ बालक होते हैं उनमें ध्यान केंद्रितता की कमी होती है, यानी कि वो ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते, किसी चीज़ के ऊपर पूरा तरह से वो फोकस नहीं कर पाते, अटेंशन नहीं दे पाते। स्मृति एवं चिंतन संबंधी विकृति, यानी कि वो जटिल चीज़ों या किसी चीज़ के ऊपर चिंतन नहीं कर पाते या लंबे समय तक उसके ऊपर सोच नहीं पाते। उनमें सोचने समझने की क्षमता, जैसा कि हम लोग परिभाषा रूप में भी जानते हैं कि वो काफ़ी कम होती है। विभिन्न अंगों की क्रियाओं में सामंजस्य की कमी होती है, जैसे कि खाना खाते वक्त अपने पैरों को हिलाना या फिर खाना खाते वक्त मुंह कभी भी बंद कर लेना, खाना आने से पहले ही मुंह बंद कर लेना या खाना को मुंह की जगह नाक में, इस तरह से यानी कि देखने और हाथों की जो एक सामंजस्य होता है वो ठीक से नहीं हो पाना, इस तरह की जो सामंजस्य की आवश्यकता जो होती है वो सारी चीज़ें वो ठीक से नहीं कर पाते। चलने फिरने में दिक्कत होती है, किसी कार्य को करने में दिक्कत होती है। इस प्रकार के बच्चे कई बार तो अपना खुद का भी जो व्यक्तिगत कार्य होता है, नहाना, साफ करना, साफ सफाई करना, भोजन करना, ये भी कठिनाई से ही कर पाते हैं। इन बच्चों में संवेगात्मक आवेग होता है, इम्पल्सिविटी होती है, अर्थात कि ऐसे बच्चे संवेगों के ऊपर पूर्ण रूप से नियंत्रण नहीं रख पाते। तो कई बार वो अचानक से बहुत उत्तेजित हो जाते हैं, कई बार अति हर्षित हो जाते हैं, बहुत खुश हो जाएंगे, कभी अति क्रोधित हो जाए तो लड़ाई झगड़ा करने लगे, आ, कई बार आक्रामक और आक्रोशित व्यवहार करने लगते हैं। तो संवेगात्मक रूप से ये थोड़े से आपके बोले तो इम्बैलेंस्ड होते हैं, इनका नियंत्रण कम होता है। अत्याधिक क्रियाशीलता, हाइपर एक्टिविटी बड़ी होती है, यानी कि वो एक जगह बैठ के ध्यान केंद्रित करके बैठना उनके लिए थोड़ा कठिन होता है, कई बार तो बहुत ही असंभव सा होने लगता है। ये बच्चे बिल्कुल विचलनशील रहते हैं, कोई भी कार्य करने में बहुत जल्दी हड़बड़ाते हैं और बहुत ही जल्दी थक जाते हैं, डरते हैं, इस वजह से वो कार्य करने से घबराते भी हैं और एक्टिविटी बहुत सारी करते रहते हैं, हिलते डुलते रहते हैं, यहाँ वहाँ घूमते रहेंगे। किसी विशेष विषय विषयों जैसे अंक गणित, वाचन, वर्तनी तथा भाषा पठन एवं उच्चारण आदि में विशेष कठिनाई। अब ऐसे बच्चों को जैसा कि हमने बताया कि क्योंकि चीज़ों को समझने, उनको धारण करने में कठिनाई होती है, तो वैसे संबंधित जो चीज़ें होंगी जैसे कि कोई विषय पढ़ना, जैसे कि गणित, वाचन, वर्तनी, भाषा पठन, इन तरह की चीज़ों में उनको बहुत ही कठिनाई का सामना करना पड़ता है, उनके लिए असंभव सा ही हो जाता है। ये विषय के भावार्थों को समझने तथा विचारों को समझाने, समझने तथा उन्हें प्रकटीकरण में भी असमर्थ होते हैं। तो जैसा कि हमने बताया, चीज़ों को समझ पाने में भी या जिस भाव को हम बताने का प्रयास करें या एक शिक्षक बताने का प्रयास कर रहा है, कई बार वो उन चीज़ों को सही प्रकार से समझ नहीं पाते हैं।
प्रत्यक्ष करने, प्रत्यक्षीकृत सामग्री का अर्थ प्रदान करने तथा उसे सही संप्रेषण में समस्या आ, मतलब संप्रेषण करना उनके लिए एक समस्या का कारण होता है। अर्थात कि जो चीज़ सामने है, आपको अगर कुछ उसको कुछ बोला जाए कि भाई दो प्लस दो कितना होता है, तो वो इस चीज़ को बोलने में कठिनाई महसूस करेगा। उसको ऐसा लगेगा कहीं दो प्लस दो मैं जो बताने जा रहा हूँ गलत तो नहीं, या दो प्लस दो होता क्या है, इस प्रकार की चीज़ें वो महसूस करता है, इस प्रकार की समस्या का उसको सामना करना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये जो पॉइंट्स मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ इससे आपके दिमाग में भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ गए होंगे। और बताने का ध्येय मेरा बस यही है दोस्तों कि आपकी परीक्षा में आपको मदद मिले, आप अपनी परीक्षा में अच्छे से वहाँ पे लिख पाएँ।